Hello friends, welcome to my channel. तो आज मैंने बनाया है बटर चिकन, जो बहुत ही डिलीशियस होती है और सबकी मोस्टली सबकी फेवरेट ही होती है। हम सबसे पहले रेस्टोरेंट में यही ऑर्डर करते हैं। इसे banana बहुत easy है, आप बस मेरे वीडियो को last तक देखिए और स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिए। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने ले लिया है 250 ग्राम Boneless Chicken. अब इसमें मैं ऐड करूँगी एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। इसके बाद हम ऐड करेंगे आधी चम्मच, मतलब छोटा चम्मच नमक और आधी चम्मच हल्दी ऐड करेंगे और आधी चम्मच ही हम इसमें Red Chilli Powder भी ऐड कर देंगे। अब हम इन सबको अच्छी तरह से मिला लेंगे और आधे घंटे के लिए हम इसको मैरिनेट करने के लिए रख देंगे। तो चलिए अब इसकी सॉस की प्रिपरेशन शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने लिया है एक मीडियम साइज़ का प्याज, जिसे मैंने रफली कट कर लिया है, टू मीडियम साइज़ के टमाटर, कुछ लहसुन की कलियाँ, ज़ीरा, अदरक, थोड़े से काजू, सात आठ काजू, दो Green Chilli. अब मैं एक कढ़ाई ले लेती हूँ, उसमें एक चम्मच मैं इसमें Oil डाल देती हूँ। Oil थोड़ा गर्म होने के बाद हम इसमें बटर डाल देंगे, क्योंकि ये बटर चिकन है तो इसमें मक्खन का होना ज़रूरी है। तो मैंने एक चम्मच ही बटर डाल दिया है। अब बटर पिघलने के बाद हम इसमें सारी चीज़ें ऐड करेंगे। तो ये मक्खन अभी पिघल रहा है। अब मैं इसमें प्याज, लहसुन, ज़ीरा, अदरक, टमाटर, हरी मिर्ची, काजू सब साथ में ऐड कर दूंगी और इसे अच्छी तरह से मिला लूँगी। इसे अच्छी तरह से मैश होने तक हम इसे पका लेंगे। तो इसमें मैं पहले नमक डाल देती हूँ आधी चम्मच। अब Kashmiri red chilli powder add कर रही हूँ, इससे कलर अच्छा आएगा। अब आधी चम्मच हम इसमें हल्दी ऐड कर देंगे और इन सबको अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब मैं इसमें एक छोटा चम्मच वन एंड हाफ spoon इसमें चीनी डाल रही हूँ, ये ऑप्शनल है। और इसको भी मैं मिला लूँगी अच्छे से और इसको कवर करके दस मिनट तक हम इसको लो फ्लेम पे पका लेंगे। दस मिनट हो गए हैं और ये अभी पक रहा है। इसको अच्छी तरह से हम फिर से चला लेंगे और मैं इसको एक प्लेट में निकाल के ठंडा होने के लिए रख दूँगी।
अब मैं उसी पैन में फिर से एक चम्मच Oil डाल देती हूँ। Oil थोड़ा गर्म होने के बाद हम इसमें वो मैरिनेटेड chicken डाल देंगे। chicken डालने के बाद हम इसको हाई फ्लेम पे अच्छी तरह भून लेंगे। इसको भूनने में हमें सात से आठ मिनट लग जाएँगे। तो इसको लगातार चलाते हुए इसको हम भूनेंगे क्योंकि chicken नीचे लग जाता है। तो ये अब मेरा अभी फ्राई हो चुका है chicken. अब मैं इसको एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। अब हम एक ग्राइंडर जार लेंगे और जो मैंने टमाटर वगैरह का पेस्ट बनाया था उसको मैं इसमें डाल के पीस दूँगी। मैंने इसको पीस दिया है। देखिए हमारा मसाला अब रेडी हो गया है। ये बहुत ही सिल्की और वेलवेटी होता है। अब हम इसको उसी कढ़ाई में डाल देंगे और इसको पाँच मिनट हम इस ऐसे ही बॉईल करेंगे। फिर इसमें हम इस फ्राई chicken डाल देंगे और इसको डालने के बाद हम इसको मिला लेंगे अच्छे से और इसको ढक के दस मिनट तक हम इसको लो फ्लेम पे पका लेंगे। तो दस मिनट हो गया है और chicken भी पक गया है। तो मैं इसमें अभी एक चम्मच Fresh Cream ऐड करूँगी। क्रीम ऐड करने के बाद मैं इसमें धनिया पत्ता ऐड कर देती हूँ और इन सबको अच्छी तरह से मिला लेती हूँ। अब हमारा बटर चिकन तैयार हो गया है। अब मैं इसको थोड़ा सा और धनिया पत्ता ऐड करके इसमें एक चम्मच और क्रीम ऐड करके मैं इसको सर्व करती हूँ। आप इसको रोटी नान के साथ खाइए, ये बहुत ही टेस्टी लगता है। और अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।